Hi everyone, welcome back to my channel Biosteady. Guys कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे हैं। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, chapter number second, that is acid bases and salts. ठीक है, आप सब लोगों को पता है कि आपकी बुक के अंदर सेकंड चैप्टर है और ये चैप्टर के अंदर कोई भी पार्ट रिड्यूस नहीं हुआ है, हमको कंप्लीट चैप्टर अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, आज Part-1 वीडियो आई है, इसके बाद में जो पार्ट बनेगा उसमें हम लोग चैप्टर को पूरा फिनिश कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं guys, acid bases and salts. अब नाम में जो है वो आपको जाना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, Acid किसको बोला जाता है? नॉर्मल लैंग्वेज में अगर मैं बोलूं कि Acid होता क्या है, तो देखिए Acid वो होता है जिसका सोर टेस्ट होता है, मतलब खट्टा टेस्ट होता है। ठीक है, जैसे कि लेमन होता है, ये क्या है? नेचुरल Acid है। ठीक है, लेमन एक नेचुरल Acid का सोर्स है। ठीक है, अब अगर पीएच की बात करते हैं तो 1, 2, 7 और 7 से अबाउ, ये तीन चीजें होती हैं। 1, 2, 7, अगर यहाँ पे कोई चीज है तो ये न्यूट्रल कहलाती है, न्यूट्रल। ठीक है, अगर इससे नीचे है पीएच, मैं पीएच की बात कर रही हूँ, ठीक है, इससे नीचे पीएच है तो वो कहलाएगा Acid, और 7 से अगर ऊपर पीएच है तो वो कहलाएगा बेस। ठीक है, वो कहलाएगा बेस। अब अगर Acid को एक थोड़ा सा केमिस्ट्री की लैंग्वेज में बोलूं तो क्या है? Acid है जैसे कि HCl, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक Acid, नाम में है हाइड्रोक्लोरिक Acid. अब अगर ये ब्रेक होगा वाटर में तो क्या देगा हमें? देगा H पॉजिटिव प्लस में Cl नेगेटिव आयंस। ठीक है, H पॉजिटिव प्लस में Cl नेगेटिव आयंस, तो हमें क्या मिलेगा Acid के ब्रेक होने पे? H पॉजिटिव आयंस, राइट। Acid में हमेशा H पॉजिटिव आयंस मिलते हैं, राइट। अगर बेस की बात करते हैं तो बेस क्या है? बेस का एग्जाम्पल आप लोग बताएं अगर किसी को पता है तो, अगर नहीं पता तो NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, अगर इसको पानी में डालेंगे तो ये क्या होगा? ये ब्रेक हो जाएगा या फिर कह सकते हैं आयोनाइज हो जाएगा Na पॉजिटिव प्लस में OH नेगेटिव। ठीक है, ध्यान दिया, फर्स्ट में H पॉजिटिव था, अब दूसरे वाले जिसमें बेस की बात कर रहे हैं OH नेगेटिव, मतलब क्या है, बेसिस जब डिसॉल्व हो जाएंगे तो हमें मिलेगा OH नेगेटिव आयंस, राइट, OH नेगेटिव आयंस। अब दूसरा सोल्ट की बात करते हैं थर्ड नंबर पे, राइट। Acid समझ में आया, H पॉजिटिव मिलता है। बेस समझ में आया, OH नेगेटिव मिलता है। सोल्ट की बात करें, अगर सोल्ट की बात करते हैं जैसे कि NaCl, ठीक है, सोडियम क्लोराइड, जिसको सोडियम क्लोराइड बोला जाता है, टेबल सोल्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो इससे हमें मिलेगा Na पॉजिटिव प्लस में Cl नेगेटिव, ठीक है। Acid और बेस को जब न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है तो वो सोल्ट बनता है, ठीक है। बेसिकली Acid और बेस को अगर हम मिला देते हैं तो उससे सोल्ट बनता है। समझ में आया? छोटा सा कंसेप्ट सबका क्लियर हुआ acid bases and salts का। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे हम लोग इंडिकेटर्स के बारे में, क्योंकि Acid का थोड़ा बहुत आइडिया आप लोगों को लग चुका है, ठीक है। इंडिकेटर्स वो सब्सटेंस होते हैं जो इंडिकेट कराते हैं कि भाई एसिडिक है या फिर बेसिक नेचर है, ठीक है। जैसे इंडिकेटर्स क्या करते हैं, इंडिकेटर्स क्या है, सिंबल्स होते हैं, साइंस होते हैं, डायरेक्शंस को शो कराते हैं या कोई भी चीज़ है पर्टिकुलर उसको शो कराने के लिए काम में आते हैं। वैसे ही इंडिकेटर्स अगर केमिस्ट्री की बात करते हैं तो ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि नेचर को शो करते हैं कि एसिडिक है या बेसिक है। समझ में आया? दो चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है, एसिडिक और बेसिक का नेचर जानने के लिए जो सब्सटेंस यूज किए जाते हैं उसको इंडिकेटर्स बोलते हैं, राइट। कैसे पता चलेगा आप लोगों को कि इंडिकेटर्स कैसे हम लोगों को बताएंगे कि एसिडिक है या बेसिक है? तो ये पता चलता है स्टूडेंट्स कलर चेंज हो जाने पे, ठीक है। कलर जो है वो चेंज हो जाएगा, इसीलिए हम लोगों को फिर आइडिया लग जाएगा कि एसिडिक है या बेसिक है। वो भी बताती हूँ कि कैसे कलर चेंज होने पे पता लगता है। टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स की अगर बात करते हैं कि कितने टाइप के इंडिकेटर्स हैं, तो देखिए एक नेचुरल इंडिकेटर होता है, दूसरा सिंथेटिक इंडिकेटर होता है, तीसरा होता है ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर, ठीक है, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। नोट करो, नेचुरल इंडिकेटर सबसे पहला है, हम लोग इसी के बारे में अभी बात कर रहे हैं। नेचुरल रिसोर्सेज से, नेचुरल सोर्सेज से जो भी हम लोगों को मिलता है, ठीक है, उसको बोलते हैं नेचुरल इंडिकेटर। जैसे कि लिटमस लाइकन से मिलता है हम लोगों को। आप सबको पता है आपकी केमिस्ट्री लैब के अंदर लिटमस पेपर मिलते हैं। आप लोगों की टीचर एक्सपेरिमेंट करवाया होगा आप लोगों का, अगर नहीं करवाया है, लॉकडाउन चल रहा है, कोई बात नहीं, आप लोग जब भी आप लोगों के स्कूल ओपन होंगे तो स्कूल में आप लोग जाना, टीचर से पूछना कि कैसा क्या ये एक्सपेरिमेंट चलता है। और अगर पॉसिबल हो पाया थोड़ा सा सामान लाके, अगर पॉसिबल हो पाया तो एक वीडियो इस पे मैं बनाने की पूरी ट्राई करूँगी, ठीक है। तो लिटमस क्या है, पेपर फॉर्म में अवेलेबल होता है। दो टाइप के कलर इसमें मिलते हैं अवेलेबल, एक है ब्लू कलर, दूसरा है रेड कलर, ठीक है। तो लिटमस पेपर दो ऑप्शंस में अवेलेबल होते हैं, ब्लू में और रेड में, ठीक है। ये है नेचुरल इंडिकेटर, क्योंकि ये हम लोगों को नेचर से मिले हैं, लाइकन से हम लोगों को मिला है ये, ठीक है। दूसरा है टर्मरिक, जिसको हल्दी बोला जाता है।
हल्दी भी क्या है, नेचुरल इंडिकेटर है, ठीक है। रेड कैबेज, रेड कैबेज भी क्या है, एक नेचुरल इंडिकेटर है। किसी को ध्यान में नहीं रहता है नेचुरल इंडिकेटर। सपोज करो इंडिकेटर्स का आप लोगों का पूछा गया है क्वेश्चन, तो आप लोग लिख देना, अगर ज़्यादा मार्क्स का है तो टाइप्स भी लिख देना। हल्दी का, टर्मरिक का और लिटमस का आप लोगों को ज़रूर से शो करना है ये, ठीक है। दूसरा देखो इसमें क्या है, Acid बेसिस की बात की है कि लाइकन से हम लोगों को लिटमस पेपर मिलता है। अब लिटमस पेपर दो ऑप्शंस अवेलेबल थे, एक था ब्लू, दूसरा था हमारे पास में रेड। तो देखो ब्लू कलर का ये है। अब अगर ब्लू कलर को हम लोग ब्लू स्ट्रिप को, लिटमस पेपर की ब्लू स्ट्रिप को अगर Acid में डालते हैं तो वो पिंक में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अगर हम लोग ब्लू कलर की स्ट्रिप को, अगर हम लोग ब्लू कलर की स्ट्रिप को Acid के अंदर डालेंगे तो वो पिंक कलर का हो जाएगा, पिंक कलर, ठीक है। दूसरा देखो बेस में क्या होता है, बेस में पिंक कलर का पेपर है, लिटमस पेपर है, वो ब्लू कलर में हो जाएगा। तो B for base and B for blue, ठीक है, ब्लू हो जाएगा, रेड टू ब्लू, रेड से ब्लू के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा बेस के अंदर। तो ध्यान रखना है B for base and B for blue, ठीक है। Acid का अपोजिट में हो जाएगा, उसका पिंक कलर देता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखो क्या है, Acid का पता चला हम लोगों को कि ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट करा देगा और बेस के अंदर हम लोग डालते हैं तो रेड लिटमस पेपर जो है ब्लू हो जाता है, ठीक है। B for base, B for blue, red से ब्लू हो जाएगा, ठीक है। टर्मरिक का अगर हम लोग बात करते हैं, हल्दी की, जो कि एक नेचुरल इंडिकेटर है, अगर बेस में हम लोग डालते हैं, अच्छा बेस किससे बनाओगे आप लोग, एच सी एल का पता है हाइड्रोक्लोरिक Acid, Acid का आप सब लोगों को पता है सल्फ्यूरिक Acid. बेस क्या होता है, बेस जैसे कि सोपी वाटर, अगर साबुन में थोड़ा सा पानी में आप लोग साबुन घोल देंगे, सोप को घोल देंगे तो वो आपका बेस तैयार हो जाएगा, ठीक है। जितने भी डिटर्जेंट्स वगैरह होते हैं, सोप होती है, ये इनसे बेस तैयार किए जाते हैं। तो अगर आप एक चीज़ करके देखना कभी भी, या फिर एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताती हूँ, कभी-कभी क्या है, छोटे बच्चे हैं, वाइट कलर की ड्रेस होती है उनकी, तो अगर खाने का दाग लग जाता है और उसके ऊपर अगर आपकी मम्मी कोई सोप से वॉश करती है तो वो ब्राउन कलर में चला जाता है, ब्राउन कलर में, रेडिश ब्राउन कलर में उसका चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे करके कलर चेंज पता चलता है। तो टर्मरिक सॉल्यूशन है, टर्मरिक सॉल्यूशन में बेस डाला, चेंज क्या हो जाएगा, कलर रेडिश ब्राउन। जो कपड़े होंगे वो धोते टाइम कैसे हो जाएंगे, रेडिश ब्राउन कलर का वो स्पॉट दिखेगा, ठीक है। Acid में डालेंगे तो कोई चेंज नहीं दिखेगा कलर के अंदर, राइट। टर्मरिक में क्या है, बेस में डाला, कलर चेंज हो गया, कलर क्या चेंज होके हम लोगों को मिला, रेडिश ब्राउन, और Acid में कोई कलर चेंज नहीं होगा टर्मरिक सॉल्यूशन का, राइट। सेकंड है रेड कैबेज। तो रेड कैबेज का क्या है, Acid में डालेंगे अगर जूस, जूस लिया रेड कैबेज का, उसमें Acid डाला तो हम लोगों को उसका रेडिश देखने को मिलेगा कलर, जबकि इसका ओरिजिनल कलर क्या होता है, पर्पल होता है, ठीक है, पर्पल।
राइट। बेस में डालेंगे इसका जूस ऑफ कैबेज, कैबेज का जूस डाला बेस के अंदर तो वो ग्रीनिश कलर का हो जाएगा, ठीक है, ग्रीनिश कलर का ये हो जाएगा। ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स का मतलब क्या है? ऑल्फैक्टरी का मतलब होता है स्मेल, ठीक है, ऑल्फैक्टरी का मतलब होता है स्मेल, इंडिकेटर्स का मतलब होता है जो स्मेल या तो चेंज करा दें या फिर स्मेल खत्म हो जाए, ठीक है, दो ही चीज़ें होती हैं। अगर ये ऑप्शन है कि स्मेल चेंज हो रही है तो फिर क्या है, ये इंडिकेट कर रहा है, right. Substance which change their smell when mixed with acid और बेस, acid या बेस के साथ में मिक्स किया तो स्मेल चेंज हो जाती है, जैसे कि अनियन, अनियन और वैनिला। अनियन का आप सब लोग जानते हैं, बेस के अंदर डालते हैं इसको तो ये अपनी स्मेल को लूज कर देता है, ठीक है, अपनी स्मेल को खो देता है। बेस में डालेंगे तो अनियन की स्मेल लूज हो जाएगी, जबकि acid में डालेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, acid में डालने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, राइट। वेनिला का केस है कि बेस में डालेंगे तो स्मेल जो है वो वैनिश हो जाएगी, सेम यही है, acid में डालेंगे तो वो वैनिश नहीं होगी, जैसे कि अनियन के केस में था, ठीक है। इसमें एक और, और भी आप लोग ऐड कर सकते हैं क्लोव का एग्जाम्पल। इसमें है क्या, क्लोव का एग्जाम्पल। अब देखो सिंडी, सिंथेटिक इंडिकेटर्स, ठीक है, थर्ड नंबर पे आता है सिंथेटिक इंडिकेटर्स। सिंथेटिक का मतलब होता है मैन मेड, जो इंसान बनाता है, राइट। वो इंडिकेटर्स जो कि सिंथेसाइज किए जाते हैं लेबोरेटरी के अंदर, उनको सिंथेटिक इंडिकेटर्स बोलते हैं, ओके। इसमें दो आप लोगों के पास में ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस नहीं है मतलब अवेलेबल है ये सिंथेटिक इंडिकेटर्स। दो टाइप के हैं, phenolphthalein and the methyl orange, phenolphthalein and the methyl orange, ठीक है। अगर फिनोफ्थलीन को बेस के अंदर डालते हैं तो ये पिंक कलर में हो जाता है, पिंक कलर का ये हो जाता है, ठीक है। फिनोफ्थलीन है, फिनोफ्थलीन है और क्या है इसके अंदर, इसमें डाल दिया बेस, ये है बेस, ठीक है। फिनोफ्थलीन कैसा होता है, ये होता है ट्रांसपेरेंट, कलरलेस, ठीक है, ट्रांसपेरेंट, जिसको कलरलेस भी बोल सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, इसका कलर हो जाएगा पिंक। तो याद रखना है phenolphthalein, P for phenolphthalein, P for pink, base के अंदर, ठीक है, बी पी पी, राइट। दूसरा है acid. Acid अगर फिनोफ्थलीन में डालते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, कलरलेस का कलरलेस ही रहता है, राइट। सेकंड है मिथाइल ऑरेंज। अगर मिथाइल ऑरेंज के अंदर acid डाला, ध्यान रखना मिथाइल ऑरेंज के अंदर अगर acid डाला तो ये रेड कलर का हो जाएगा। मिथाइल ऑरेंज है तो कलर कैसा होगा, ऑरेंज कलर का होगा, राइट। Acid में डाला रेड हो जाएगा, बेस में डालेंगे तो ये येलो कलर का हो जाएगा, ठीक है, येलो कलर का, ध्यान रखना है, बेस में डालेंगे तो ये येलो कलर का हो जाएगा, ठीक है, मिथाइल ऑरेंज।
B M O Y, B M O Y, ये याद रखना आप लोगों को, राइट। इसके बाद में है एसिड्स के बारे में बात करेंगे हम लोग, क्योंकि आप लोगों का इंडिकेटर्स का कंसेप्ट आप लोगों का क्लियर हो चुका है। ओके, Acid क्या है अच्छे से समझना, क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोगों को कैसे लिखना है एक बार ध्यान दो इस बात पे। एसिड्स कैसे होते हैं? सोर इन टेस्ट, टेस्ट में खट्टे होते हैं। Turns blue litmus into red, blue litmus paper को रेड कलर में चेंज कर देते हैं कौन? एसिड्स, ठीक है। अगर डिसॉल्व करते हैं वाटर के अंदर तो H पॉजिटिव आयंस को रिलीज करते हैं। HCl का एग्जाम्पल देखा था, वही यहाँ पे चलेगा। ओके, अब है इसके बाद में कि acid solution conducts electricity, electricity conduct करता है Acid सॉल्यूशन, राइट। ये था Acid के बारे में। तो Acid की डेफिनेशन में ये चार पॉइंट्स का लिखना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, राइट। एग्जाम्पल में आएगा एच एन ओ थ्री, ठीक है, H N O three, H positive N O three negative, okay, H two S O four, H positive S O four negative, okay, ये है एसिड्स। अब देखो इसके बाद में है टाइप्स ऑफ एसिड्स। भाई Acid कितने टाइप के होते हैं, Acid के बारे में पता चल गया, अब उसके टाइप भी जानना जानना बहुत ज़रूरी है कि कितने टाइप के होते हैं। तो देखो इसमें सबसे पहले आता है नेचुरल Acid. ओके, सेम वही चीज़ चलेगी, नेचुरल चलेगा, सिंथेटिक चलेगा, जिसको मैन मेड भी बोलते हैं। Acid which are obtained from the natural source, जो नेचुरल सोर्स से हम लोगों को मिलता है उसको नेचुरल एसिड्स बोलते हैं, या फिर ऑर्गेनिक Acid. ऑर्गेनिक का मतलब भी यही होता है कि नेचुरल सोर्स से मिले। ओके, एग्जाम्पल है जैसे कि एसिटिक Acid कहाँ से मिलता है? विनेगर से मिलता है, सोर्स है इसका विनेगर। सेकंड है एस्कॉर्बिक Acid, मिलता है गवावा से और आंवला जूस से। ओके, थर्ड नंबर पे है सिट्रिक Acid, सबको पता है लेमन और ऑरेंज से मिलता है। लैक्टिक Acid किससे मिलता है? सोर मिल्क से या फिर कर्ड से। ओके, ये मिलता है हमें लैक्टिक Acid. तो ये हुए नेचुरल एसिड्स। अब बात करते हैं कि मिनरल एसिड्स क्या होते हैं। मिनरल एसिड्स को बोला जाता है मैन मेड एसिड्स, ओके, जो कि प्रिपेयर किए जाते हैं फ्रॉम द मिनरल्स, उनको मिनरल Acid बोला जाता है। जैसे कि hydrochloric acid H C L, H two S O four sulphuric acid, तो ये क्या है? मिनरल Acid है, बनाए जाते हैं लेबोरेटरीज में। ओके, अब देखो Acid के बारे में पता चल गया कि भाई चार पॉइंट्स हम लोगों को अच्छे से क्लियर हो गए हैं, एग्जाम्पल अच्छे से क्लियर हो गया है, नेचुरल समझ में आ गया, नेचुरल Acid क्या होते हैं, मिनरल Acid क्या होते हैं, सब समझ में अच्छे से आ गया है। यहाँ तक कंसेप्ट सबका क्लियर हो चुका है। अब बात ये करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट ये मेटल्स के साथ में कैसे रिएक्ट करते हैं।
मेटल कार्बोनेट के साथ में कैसे रिएक्ट करते हैं, क्या हमें पता लगता है। मतलब या तो वो हाइड्रोजन गैस रिलीज करेंगे तो हम लोगों को पता चलेगा कि ये मेटल के साथ में रिएक्ट कर रहा है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, ठीक है। तो इनके डिफरेंट रिएक्शंस हम लोगों को समझने हैं और बहुत ध्यान से आप लोगों को ये समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एसिड्स और Bases रिएक्ट करते हैं मेटल के साथ में तो हम लोगों को क्या रिएक्शन देखने को मिलती है, इक्वेशन क्या देखने को मिलती है, ठीक है। Acid give hydrogen gas, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार मार्क कर लो इस पे कि हाइड्रोजन गैस हम लोगों को मिलती है Acid जब रिएक्ट करता है मेटल के साथ में, और क्या मिलता है, परस्पेक्टिव सॉल्ट मिलता है, ठीक है। तो आप लोग को क्या ध्यान रखना है, Acid जब मेटल के साथ में रिएक्ट करेगा तो हम लोगों को सॉल्ट मिलेगा, जो भी सॉल्ट बना होगा वो मिलेगा, परस्पेक्टिव सॉल्ट प्लस में हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है अगर मेटल के साथ में रिएक्ट कर रहा है तो, ठीक है। तो नोट करो ये लाइन को, मेटल प्लस में acid gives the salt plus में हाइड्रोजन गैस, ये आप लोग ध्यान में रखो, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, फर्स्ट पे जिंक प्लस में H two S O four, H two S O four क्या है, सल्फ्यूरिक Acid है, जिंक क्या है, मेटल है। तो समझ में आया ना, जिंक प्लस में H two S O four मतलब मेटल प्लस में Acid क्या देगा, Z N S O four zinc sulphate, इसको सोल्ट बोलते हैं, प्लस में H two gas, hydrogen gas निकलती है, ठीक है। ये हुआ Acid का, ये तो भाई बात हो गई Acid की। अब अगर बेस की बात करें, मेटल के साथ में कैसे रिएक्ट करके क्या मिलता है, तो वो भी देख लो। सेम यही चीज होती है बेस के साथ में, NaOH, इसको बेस बोलते हैं। जब ये जिंक के साथ में मतलब मेटल के साथ में रिएक्ट करता है तो सोडियम जिंकेट मिलता है, जिसका फॉर्मूला है N A two Z N O two, N A two sodium, Z N O two zincate, ठीक है, प्लस में एच टू, तो हाइड्रोजन गैस भी यहाँ पे इवॉल्व हो रही है। समझ में आया, ये Acid का था और दूसरे वाला ये है हमारे पास में बेस का, राइट। तो Acid और बेस ऐसे रिएक्ट करते हैं मेटल के साथ में, हाइड्रोजन गैस तो दोनों में ही निकलती है। Okay, test for the hydrogen gas. अब हाइड्रोजन गैस निकल रही है, कैसे पता चलेगा हाइड्रोजन गैस निकल रही है, आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि हाइड्रोजन गैस का इवॉल्व हो रहा है। ओके, तो देखिए रिएक्शन के बाद में हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है of the acids with the metal, metal का Acid के साथ में रिएक्शन होता है, उसके बाद में हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। ये टेस्ट किया जाता है by bringing a lighted candle near it. जब एक्सपेरिमेंट चल रहा होता है तो उसके पास में एक जली हुई कैंडल को हम लोग पास में लेके जाते हैं, ठीक है। अगर gas bumps with the pop sound, अगर पट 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 ऐसे आवाज आती है तो ये कंफर्म करते हैं कि इवोल्यूशन हो रहा है हाइड्रोजन गैस का। एक्सपेरिमेंट चल रहा है कि भाई मेटल रिएक्ट कर रहे हैं Acid के साथ में, ठीक है। उस टाइम पे आप लोग क्या करेंगे कि एक कैंडल को, ठीक है, एक लाइटेड कैंडल को पास में लेके जाएँगे, अगर वहाँ पे पट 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 पॉप साउंड अगर वहाँ पे निकल रही है तो क्या है, वहाँ पे कंफर्म हो जाएगा कि इवोल्यूशन हो रहा है हाइड्रोजन गैस का। तो ये था test for the hydrogen gas, ठीक है। देखो इस डायग्राम से आप लोग देख पा रहे हैं सल्फ्यूरिक Acid लिया है, Acid हो गया, यहाँ पे जिंक के ग्रेन्यूल्स डाले हैं, ये मेटल हो गया, ठीक है, ये Acid हो गया। रिएक्शन में हम लोगों को क्या मिलेगा, रिएक्शन में हम लोगों को मिलेगा सोडियम जिंकेट। मेन बात यहाँ पे क्या ध्यान देना है कि हाइड्रोजन गैस निकल रही है। अब यहाँ पे हम लोग जली हुई कैंडल को पास में लेके आए तो पट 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 ये पॉप लाइक साउंड हो रही है, इससे हम लोगों को पता चल गया कि भाई हाइड्रोजन गैस तो निकल रही है। ओके, इसके बाद में है सेकंड यहाँ पे कि रिएक्शन हो रही है Acid की मेटल कार्बोनेट के साथ में, कार्बोनेट्स के साथ में, ठीक है। पहले हम लोगों ने मेटल लिया, अब ले रहे हैं हम लोग मेटल कार्बोनेट्स, ठीक है। Acid gives the carbon dioxide, तो मेटल के केस में क्या है, हाइड्रोजन गैस, मेटल कार्बोनेट के केस में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो आप लोग लिख लें कि मेटल कार्बोनेट का जहां पे आ जाए नाम वहां पे CO2 का लिखना तो कंपल्शन है, राइट। CO2 gas यहाँ पे निकलती है एंड रेस्पेक्टिव सोल्ट बनता है along with the water when they react with metal carbonate. साथ साथ में वाटर का भी फॉर्मेशन यहाँ पे होता है। एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, सबसे पहले तो ये लाइन पे आप लोग स्टार मार्क लगा ले लिख के, मेटल कार्बोनेट प्लस में Acid, क्योंकि Acid का मेटल कार्बोनेट के साथ में रिएक्ट करवाना है, हम लोगों को मिलेगा सॉल्ट प्लस में वाटर प्लस में CO2। पहले वाले में हम लोगों को वाटर नहीं मिला था, CO2 नहीं मिली थी, हम लोगों को मिला था हाइड्रोजन गैस, लेकिन यहाँ पे वाटर मिला है प्लस में CO2 मिला है। सोल्ट तो पहले वाले में भी मिला था, ध्यान रहेगा आप लोगों को। देखो मेटल कार्बोनेट का एग्जाम्पल है सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, Na2CO3 sodium carbonate plus में 2HCl acid हो गया, तो ये हम लोगों को देंगे salt NaCl, H2O water और CO2 यहाँ से फिर यहाँ पे इवॉल्व हो रही है, ठीक है। तो ध्यान रहेगा सबको, मेटल कार्बोनेट के केस में क्या होता है, CO2 और वाटर यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या है, मेटल कार्बोनेट या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट प्लस में Acid, क्या देंगे, वही सेम रिएक्शन है, सोल्ट प्लस CO2 plus में वाटर। तो मेटल कार्बोनेट होगा या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा Acid के साथ में, तो सेम यही चीजें मिलेंगी। जैसे कि सोडियम बाइकार्बोनेट प्लस में सल्फ्यूरिक Acid, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट प्लस में सल्फ्यूरिक Acid, ये देंगे सोल्ट प्लस में CO2 प्लस में वाटर। सबको ध्यान रहेगी ये वाली इक्वेशन, सबको याद रहेगी ना।
मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट हो या फिर मेटल कार्बोनेट हो, मिलेगा हमें CO2 और वाटर और रेस्पेक्टिव सॉल्ट, राइट। अब देखो, पहले हम लोगों ने टेस्ट किया था कि भाई हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है, कैसे पता चलेगा। अब ये जो नेक्स्ट हम लोग करने वाले हैं टेस्ट, ये किसके लिए है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस के लिए होगा। ओके, कि निकल रही है या नहीं निकल रही है, क्योंकि कंफर्म कराना है ना कि मेटल कार्बोनेट का यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं रिएक्शन या किसका देख रहे हैं। तो देखो, carbon dioxide turns lime water milky when pass through it. Lime water को मिल्की वाटर बना देता है अगर वहाँ से पास किया जाता है तो। अगर CO2 है, CO2 को पास करेंगे लाइम वाटर से तो वहाँ पे मिल्की वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और यही एक करेक्टरिस्टिक किसकी है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस के टेस्ट की है, ठीक है। लाइम वाटर टू मिल्की, ध्यान रखेंगे सब, लाइम वाटर टू मिल्की हो जाएगा अगर CO2 को पास करेंगे तो। ओके, देखो गाइस एग्जाम्पल देखो इसका क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस में CO2 प्लस में H2O, क्या देंगे हमें? कैल्शियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, इससे हमें मिलेगा कैल्शियम बाइकार्बोनेट। ओके, अब थर्ड नंबर की रिएक्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, अब तक आप लोगों ने पढ़ा है कि Acid का मेटल के साथ में रिएक्शन होगा। यहाँ मैं थोड़ा सा कंक्लूड करना चाहूँगी। देखो मेटल के केस में क्या है, मेटल के केस में आप लोगों को रेस्पेक्टिव सॉल्ट मिलता है, प्लस में क्या मिलता है, H2 गैस मिलती है, ठीक है, ये मेटल का है Acid के साथ में। दूसरा है अगर Acid के साथ में मेटल कार्बोनेट्स होंगे या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स होंगे, लिख देती हूँ मेटल कार्बोनेट्स या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, तो क्या देंगे, सॉल्ट तो हमें मिलेगा, प्लस में CO2 मिलेगा, प्लस में वाटर मिलेगा H2O, ठीक है। अब थर्ड नंबर वाली पे आप लोग ध्यान दो, reaction of metallic oxide with the acid, अगर Acid का मेटेलिक ऑक्साइड के साथ में रिएक्शन होता है तो हम लोगों को क्या मिलता है। तो देखो ध्यान देने वाली चीज़ यहाँ पे ये है कि ना तो यहाँ पे CO2 मिलेगा ना यहाँ पे हाइड्रोजन मिलेगा, यहाँ पे हम लोगों को बस सॉल्ट मिलेगा प्लस में वाटर मिलेगा। तो मेटेलिक ऑक्साइड के केस में क्या मिलता है, सॉल्ट प्लस में वाटर। एग्जाम्पल देखो, टू एच सी एल क्या है, Acid है, प्लस में सी ए ओ क्या है, मेटल ऑक्साइड है, ये हमें देंगे कैल्शियम क्लोराइड जो कि सॉल्ट है, राइट, एच टू ओ जो कि वाटर है। सबको समझ में आई तीनों रिएक्शन। अब देखो एसिड्स को दो कैटेगरी के अंदर डाला जाता है, किस बेसिस पे डाला जाता है, तो ये डाला जाता है आयोनाइजेशन के ऊपर, ठीक है, कि कंप्लीटली आयोनाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, कंप्लीटली ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के अंदर ब्रेक हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखो स्ट्रॉन्ग एसिड्स क्या हैं, कंप्लीटली आयोनाइज हो जाते हैं, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के अंदर, जैसे कि एच सी एल है, सल्फ्यूरिक Acid है, H two S O four, H C L क्या है, हाइड्रोक्लोरिक Acid है, ठीक है। दूसरा है वीक Acid, जैसे कि C H three C O O H, और दूसरा क्या है एच टू सी ओ थ्री, ठीक है, एच टू सी ओ थ्री, ये क्या है, वीक Acid है।
राइट right, अब देखो स्ट्रॉन्ग Acid और वीक Acid की एक बार आप लोग डेफिनेशन देख लो। An acid which is completely ionized in water और produce H positive ions is called the strong acid right H positive ions produce करते हैं। जबकि वीक Acid के केस में क्या है? पार्शियली आयोनाइज होते हैं वाटर के अंदर, ठीक है? और प्रोड्यूस कराते हैं small amount of hydrogen ions small amount of hydrogen ions यहाँ पे देखने को मिलते हैं कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होते हैं, उनको वीक Acid बोला जाता है। H2CO3 यहाँ पे इसका एग्जाम्पल हो जाएगा राइट ये था गाइज एसिड्स के बारे में। अब देखते हैं कि बेस क्या होते हैं राइट अब हम लोग देखते हैं कि बेस क्या होते हैं। तो बेस का यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे, जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें रिएक्शंस को हम लोग लेके चलेंगे। तो देखिए बेसिस क्या है? बिटर होते हैं टेस्ट के अंदर हैव अ सोपी टच अगर आप लोग टच करते हैं तो सोपी टच आप लोगों को फील होगा। Turns red litmus to blue B for base B for blue वाला कंसेप्ट ध्यान रखना है रेड से ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। और हाइड्रोक्साइड आयंस हम लोगों को मिलेगा। O H negative ions aqueous solution में हम लोगों को मिलेगा। Acid के केस में H पॉजिटिव आयंस मिलते हैं राइट कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एग्जाम्पल है इसका CaOH2 sodium hydroxide NaOH किसका एग्जाम्पल है? बेस के एग्जाम्पल है। राइट बेस के एग्जाम्पल हैं। अब प्रॉपर्टीज की अगर बात करते हैं कि क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं तो यहाँ पे पांच प्रॉपर्टी आप लोगों को ध्यान में रखनी है। Have a bitter taste bitter taste होता है, बिल्कुल बात ठीक है। सोपी इन टच टच कैसा होता है? सोपी टच होता है, ठीक है? वही है साबुन का पानी अगर देखते हैं सॉल्यूशन तो ये बेस है। थर्ड है रेड लिटमस टू ब्लू, सबको समझ में आ गया। फोर्थ है conduct electricity in solutions, solutions में इलेक्ट्रिसिटी को ये भी कंडक्ट करता है, राइट। रिलीज कराता है ओ एच नेगेटिव आयंस को एक्वस सॉल्यूशन के अंदर। ये थी बेस की प्रॉपर्टीज। अब कल जो हम लोग बात करेंगे वो रिएक्शंस देखेंगे कि बेस का मेटल के साथ में रिएक्शन होगा तो हम लोगों को क्या क्या मिलेगा, राइट। उसके बाद में हम लोग स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे कि क्या है Acid बेस की स्ट्रेंथ, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस क्या होती हैं, ये सब के बारे में हम लोग कल बात करने वाले हैं, राइट। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, आप लोग भी biosteady फैमिली का हिस्सा बने, जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में ये वीडियो को शेयर करें ताकि हर स्टूडेंट की हेल्प हो। कल मिलते हैं, बाय, टेक केयर।
आधी बना दिया आपने, छोड़ दी ना।
शिट यार मेरे।